नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel RC LLB में। दोस्तों, जब हमें कोई अल्लाह के या भगवान के नाम से डराकर हमसे पैसे ऐंठता है या हमसे क्राइम करवाता है या कोई व्यक्ति मौलानाओं या तांत्रिक बाबाओं द्वारा ठग लिया गया है तो इस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? या ऐसे लोगों पर किस धारा के अंतर्गत कार्रवाई होगी? या इसमें सज़ा का क्या प्रावधान है? बने रहिए आज के वीडियो में, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों, अक्सर आप लोगों ने बस स्टेशनों व रेलवे स्टेशनों पर देखा होगा कि मौलानाओं तथा बाबाओं के भेष में बहरूपी अक्सर अल्लाह, पीर या भगवान का डर दिखाकर आपसे रुपए ले लेते हैं। तो इस प्रकार ऐसे लोगों पर आईपीसी की धारा 508 के तहत आप मुकदमा दर्ज करा सकते हैं। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण बात हमें यह भी जान लेनी चाहिए कि जैसे कोई मौलाना या बाबा किसी स्त्री को अल्लाह या पीर के नाम से डराकर तथा उसके साथ ही स्त्री का बलात्कार या उसे मार देता है तो उसमें धारा 508 के साथ अन्य जो अपराध किए गए हैं, उसके अनुसार सेक्शन में भी कार्रवाई होगी। आइए अब जान लेते हैं कि आईपीसी के सेक्शन 508 में क्या प्रावधान है। दोस्तों, आईपीसी की धारा 508 कहती है, किसी एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को देवीय डर दिखाकर किसी अमुक कार्य को करवाया जाना धारा 508 के अंतर्गत आता है। जैसे कह सकते हैं कि किसी व्यक्ति को किसी भी धर्म के ईश्वर जैसे अल्लाह हो गए, पीर या यीशु मसीहा या भगवान का डर दिखाकर उस व्यक्ति से कोई ऐसा कार्य करवा लेना जो कहीं ना कहीं इलीगल है। तो ये तो हो गई धारा 508 की पूरी जानकारी। अब जानते हैं कि यह अपराध में सजा का प्रावधान क्या है। आईपीसी का सेक्शन 508 के अंतर्गत दोस्तों जान लीजिए कि दो साल के कारावास तथा जुर्माने का प्रावधान है। आज की इस छोटी सी वीडियो में महत्वपूर्ण जानकारी आपको कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट करें। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।